हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम शुरू करते हैं हमारा ह्यूमन फिजियोलॉजी का next chapter which is body fluids and circulation. तो एज you know हम डिस्कस कर चुके हैं first about the digestion and absorption के बारे में, उसके बाद हमने बात किया है breathing and exchange of gases के बारे में, और अब हम बात करने जा रहे हैं Body Fluids के बारे में। तो सबसे पहले अगर बात करें तो हम ह्यूमन फिजियोलॉजी के ये फिनोमिनाज, ये जो अलग-अलग प्रोसेस हैं, हम इनको डिस्कस कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो हमने देखा कि जो हमारा फूड है, जो हम कंज्यूम करते हैं कॉम्प्लेक्स फॉर्म में, वो सिंपल फॉर्म में किस तरीके से डिवाइड होता है और हमारी बॉडी उसको किस तरीके से अब्जॉर्ब करती है, किस तरीके से कौन से स्ट्रक्चर में, अ, कंप्लीट डाइजेशन होता है फूड का, किस तरीके से एब्जॉर्प्शन होता है और एब्जॉर्ब मटेरियल को सेल क्या करेंगी, किस तरीके से यूटिलाइज करेंगी। तो सेल्स को, I am sorry, food को एब्जॉर्ब करने का काम कहाँ हुआ, completely small intestine. Small intestine में पूरा फूड क्या हो जाता है, कंप्लीटली डाइजेस्ट हो जाता है इनटू सिंपल पार्टिकल्स, ठीक है। और उसके बाद वहीं पे उसका एब्जॉर्प्शन होता है by means of villi. Clear होगी इतनी चीज़। वहाँ पे मैंने एक चीज़ आपको बहुत क्लियर बोली थी कि इट इज़ हाईली वेस्कुलर, ठीक है ना। हाईली वेस्कुलर मतलब वहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्लड सप्लाई प्रेजेंट है। ब्लड सप्लाई का क्या रोल था, क्योंकि जितने ज़्यादा ब्लड वेसल्स होंगे, ब्लड प्रेजेंट होगा और ब्लड के थ्रू ही वो न्यूट्रिएंट्स क्या होंगे, एब्जॉर्ब होंगे, ट्रांसफ़र होंगे। ये याद हो गया आपको। दूसरी चीज़, अब बात की थी जब हमने ब्रीदिंग के बारे में भी, तो वहाँ पे भी एल्वियोलाइज के बारे में बात की थी कि alveoli are highly vascular because जो गैसियस एक्सचेंज का काम होगा उसके लिए structure should be highly vascular, thin, uh, surface, sorry thin होना चाहिए। जो उसका सेल मेम्ब्रेन है, respiratory membrane should be thin. कितना थी, कितनी थी respiratory membrane, less than one millimetre, less than one millimetre thickness थी रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन की। और मेंशन किया था कि डिफ्यूजन कब ज़्यादा होगा, जब सरफेस एरिया ज़्यादा होगा, ठीक है, और हाईली वेस्कुलर होगा। हाईली वेस्कुलर सेम चीज़ वहाँ पे भी है, क्योंकि वहाँ पे भी क्या होंगे, ब्लड वेसल्स जितने ज़्यादा प्रेजेंट होंगे, ब्लड सप्लाई जितनी ज़्यादा प्रेजेंट होगी, उतना ही एफिशिएंटली ऑक्सीजन हमारे ब्लड में, ब्लड के आरबीसीज के साथ, आरबीसीज में क्या प्रेजेंट है, हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है, और हीमोग्लोबिन उस ऑक्सीजन को कैरी करेगा। मतलब जो न्यूट्रिएंट्स को ट्रांसफ़र कराना है उसका काम भी किसने किया, ब्लड ने किया। जब ऑक्सीजन को कैरी करवाने की, ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट के बारे में बारी आई, बात आई, तो भी हमने बोला कि ब्लड ट्रांसफ़र करेगा। तो इसका मतलब ये जो Body Fluids हैं, जिसमें generally specially in higher animals जो Body Fluid होता है, जो सर्कुलेशन में, ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है, विच इज़ ब्लड, वो एक असेंशियल कंपोनेंट है। जब कभी भी कोई सेल को किसी भी चीज़ का रिक्वायरमेंट होगा तो उसको ट्रांसपोर्ट करने में, वहाँ तक पहुँचाने में कौन, अ, रोल प्ले करता है, ब्लड रोल प्ले करता है।
इसी तरीके से हम बोल सकते हैं कि in all living organisms, in all living organisms transportation of the nutrients, oxygen, जो असेंशियल सब्सटेंसेस हैं उनके ट्रांसपोर्टेशन में, एंड जब वो जो सेल्स हैं वो उन सब्सटेंसेस को यूज़ कर चुके हैं और वेस्ट मटेरियल रिलीज़ करते हैं, जैसे कि सी ओ टू प्रोड्यूस होगी, ठीक है ना, जैसे कि जब अमीनो एसिड्स ब्रेक डाउन हुए थे तो क्या नाइट्रोजन प्रोड्यूस होगा, ठीक है ना, जिसको जो फर्दर क्या है अमोनिया बनाता है, और अमोनिया को फर्दर लीवर किस में कन्वर्ट कर देता है, यूरिया यूरिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। तो ये सब जो वेस्ट मटेरियल है ये सब भी कहाँ पे ही एंटर होंगे, ब्लड में एंटर होंगे। तो ऑल रिक्वायर्ड मटेरियल्स को ट्रांसपोर्टेशन का को करने का काम, ट्रांसपोर्ट करने का काम, सेल्स तक पहुंचाने का काम भी कौन कर रहा है, ब्लड कर रहा है। और उन्हीं सेल्स से वेस्ट मटेरियल को कैरी करके जहां से वो, अ, हमारी बॉडी से बाहर आ सके वहां तक पहुंचाने का काम भी कौन कर रहा है, ब्लड कर रहा है। इतनी सी चीज़ आपको समझ में आई कि बॉडी का जो असेंशियल ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, उस ट्रांसपोर्ट का जो असेंशियल एलिमेंट है, सिस्टम का जो असेंशियल एक, अ, पार्ट है वो कौन है, ब्लड है, जो कि असेंशियल सब्सटेंस को सेल्स तक पहुंचाने का काम भी करता है और वेस्ट मटेरियल को वहाँ से बाहर निकाल के बॉडी से एक्सक्रीट करने में भी रोल प्ले करता है। जैसे कि जो वेस्ट मटेरियल, सपोज हम बात कर रहे हैं यूरिया के बारे में ही, तो वो यूरिया ब्लड के साथ मिक्स होके आएगा और ये ब्लड कहाँ पे फिल्टर होगा, इन किडनीज, जहाँ पे किडनी फॉर्म करती हैं, अ, ब्लड को फिल्टर करती हैं और फॉर्म करती हैं क्या, यूरिन। और वो जो यूरिया यूरिक एसिड है वो in form of urine body से एक्सक्रीट हो जाएगा। सेम जब हमारी बॉडी में आयंस का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है तो वो भी रिलीज हो जाएंगे। फिल्ट्रेशन कहाँ पे होगी, इन अगेन किडनी। ये सब पूरा सिस्टम हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से किडनी फिल्ट्रेशन का ऑस्मोरेगुलेशन में हेल्प करती है इन the excretory system, इसके नेक्स्ट चैप्टर में। फाइन, तो सबसे पहले अब हम बात कर रहे हैं कि Body Fluids and Circulation, इसमें हम कौन-कौन से टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम इसके कंटेंट्स के बारे में बात करें कि कौन-कौन सी चीज़ें हम इस चैप्टर के अंडर पढ़ेंगे, तो सबसे पहले will discuss about blood, ठीक है जी। After that will discuss about lymph, ठीक है। आपको जानते होंगे जैसा सेम ब्लड हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्टेशन का, सर्कुलेशन का काम करता है, इसी तरीके से लिम्फ भी is a fluid connective tissue जो कि ट्रांसपोर्टेशन में, अ, हेल्प करता है, मेनली, अ, ट्रांसपोर्टेशन में रोल प्ले करता है किसकी, फैट्स एंड प्रोटीन्स। तो lymph is also known as tissue fluid, tissue fluid. After that we'll discuss about, about circulatory pathway.
ठीक है जी। After that will discuss about double circulation. इसके बाद हम डिस्कस करेंगे about regulation of cardiac activities, about regulation of cardiac activities. After that, in next topic we'll discuss about the disorders of circulatory system. Disorders of circulatory circulatory system. तो सबसे पहले हम बात करेंगे ट्रांसपोर्ट मटेरियल्स के बारे में, जिसमें आता है blood and lymph. After that ये कौन-कौन से पाथवे से ट्रांसपोर्टेशन सर्कुलेशन हो सकता है, उसमें कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स, कौन-कौन से ऑर्गन्स इन्वॉल्व हैं, ठीक है। मेनली अबाउट हार्ट के बारे में हम बात करेंगे। After that will talk about double circulation. इसमें हम कंपेयर करेंगे what is the difference between single circulation, या फिर जब हम बात करते हैं फिशेस के बारे में तो आपको पता होगा कि वहाँ पे जो ब्लड है वो पर्टिकुलरली, अ, अलग-अलग चैम्बर्स में ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड नहीं रहता है, मिक्स हो जाता है। और जबकि हम बात करें ह्यूमन बीइंग में तो आपको पता ही है कि oxygenated and deoxygenated blood separate chambers में रहता है, वो कभी भी मिक्स नहीं होता है, ठीक है ना। तो डबल सर्कुलेशन के बारे में बात करेंगे। उसके बाद कार्डियक एक्टिविटीज़ को कौन रेगुलेट करता है इसके बारे में बात करेंगे। And last disorders of circulatory system. But before starting the chapter, let's take a brief introduction about body fluids and circulation. As we know, to maintain the healthy functioning of human body, we need to provide nutrition to the cells, and at the same time waste material from the cells should be eliminated. ठीक है, ये बात हमने अभी-अभी की है कि अगर बॉडी की हेल्दी फंक्शनिंग मेंटेन करनी है तो सेल्स को रेगुलरली क्या चाहिए, नरिशमेंट चाहिए, न्यूट्रिएंट्स चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, ठीक है। और उस सेम टाइम पे जब उसको ब्रेकडाउन को, अ, जो ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हो जाएगा in the presence of oxygen, तो जो वेस्ट सब्सटेंस रिलीज होंगे, लाइक फॉर्म होंगे, लाइक C O two, carbon dioxide, इनका एलिमिनेशन भी ज़रूर होना चाहिए। और इस फंक्शनिंग को, इस प्रोसीजर को मेंटेन करने के लिए हमको क्या ज़रूरत पड़ेगी, एक एफिशिएंट सिस्टम की ज़रूरत पड़ेगी, ताकि बार बार उस सेल्स तक, हर एक सेल्स तक, इवन हमारी बॉडी के हर एक सेल्स तक ब्लड क्या करता रहे, हर बार सर्कुलेट होता रहे। Because जितनी बार भी ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होगा उतनी बार सी ओ टू प्रोड्यूस होगी और वो सी ओ टू वहाँ से एलिमिनेट होनी चाहिए। सेम चीज़, जितनी बार भी हमारा जो लीवर है वो नए अमीनो एसिड्स फॉर्म करेगा, पुराने अमीनो एसिड्स को ब्रेक डाउन करेगा। ये याद है हमने पढ़ा था जब हमने लीवर के फंक्शनिंग के बारे में पढ़ी, पढ़ा था, डिस्कस किया था, वहाँ पे प्रोसीजर था ना, मेटाबॉलिज्म ऑफ प्रोटीन हमने पढ़ा था, उसमें हमने डीएमिनेशन, ट्रांसएमिनेशन के बारे में बात की थी, ठीक है। तो नए अमीनो एसिड्स प्रोड्यूस होंगे, पुराने ब्रेकडाउन होंगे, ट्रांसफॉर्मेशन होगा, तो उन सब में क्या होगा, अमीनो एसिड का जब ब्रेकडाउन होता है तो नाइट्रोजन क्या बना लेता है, N H three amino ions क्या किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, एक एन एच पॉजिटिव के साथ मिलके अमोनिया बना लेंगे। और अमोनिया हमारी बॉडी के लिए क्या है, हाईली टॉक्सिक मटेरियल है, जिसको लीवर किस में कन्वर्ट कर देता है, इनटू यूरिया में वो कन्वर्ट कर देता है। अब इस यूरिया का भी तो एलिमिनेशन होना चाहिए ना, तो इन सब जगह पे ब्लड को सर्कुलेट करते रहना होगा, हर एक सेल तक ब्लड को कंटिन्यूसली सर्कुलेट करना होगा, ताकि हर बार वो वहाँ से एक्सेस चीज़ें, वेस्ट चीज़ें को रिमूव कर सके और नरिशमेंट को, न्यूट्रिएंट्स को, जो ताकि उन सेल्स की मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती रहे, उसको प्रोवाइड कर सके, ठीक है। और ये जो मैकेनिज्म प्रोवाइड करता है, इस मैकेनिज्म को हमारी बॉडी में क्या कहते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम, जिसमें हार्ट क्या करता है, मेन जो इस सर्कुलेटरी सिस्टम का जो मेन ऑर्गन है वो है हार्ट, जो कि कंटिन्यूसली 24 आवर्स बिना रुके काम करता है, कंटिन्यूसली कंट्रैक्ट रिलैक्स होता है, पंपिंग चैम्बर की तरह एक्ट करता है, ब्लड को पंप करता है, उसमें प्रेशर ग्रेडियंट को मेंटेन करता है और ब्लड कंटिन्यूसली सेल को फर्स्ट नरिशमेंट प्रोवाइड करेगा, आफ्टर that वहाँ से वेस्ट मटेरियल लेके बाहर आ जाएगा। इसके लिए अलग-अलग ब्लड वेसल्स हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, because ये भी क्या है, सर्कुलेटरी सिस्टम का एक पार्ट ही है, क्योंकि ब्लड कहाँ से किसके थ्रू जाएगा, ब्लड वेसल्स में ही जाएगा, एंटर करेगा। ओके, अब अगर बात करें लिविंग ऑर्गेनिजम्स में, तो लिविंग ऑर्गेनिज्म में अगर हम बात करें स्पंजेस की, सिलेंट्रेट्स की, या फिर क्या सिंपली बोले तो लोअर ऑर्गेनिजम्स में, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में, ज़रूरी नहीं है कि हर जगह पे ये सर्कुलेटरी मीडियम की तरह, अ, नरिशमेंट प्रोवाइड करने में जो ब्लड ही इन्वॉल्व हो, वहाँ पे जो, अ, अ, सिस्टम मेंटेन होता है वो वाटर चैनल्स के थ्रू भी मेंटेन होता है। लाइक जो कैविटीज़ हैं उनके अंदर वाटर प्रेजेंट होता है, और वो एक सिस्टम की तरह काम करता है। But in higher organisms nourishment को प्रोवाइड करने के लिए और वेस्ट मटेरियल को वहाँ से लेके जाने के लिए जो सर्कुलेटरी मीडियम है वो कौन है? हमारे ब्लड। तो in higher organisms circulatory medium की तरह एक्ट करते हैं ब्लड एंड लिम्फ। मेनली जो नरिशमेंट प्रोवाइड करने में हेल्प करता है वो ब्लड हेल्प करता है। इसके अलावा लिम्फ भी कुछ एक्सटेंट तक some of the nutrients like fats को कैरी करता है, ठीक है। इंटरसेलुलर मैट्रिक्स की तरह एक्ट करता है, लाइक इसको हम टिश्यू फ्लूइड इसीलिए बोलते हैं because sales के बीच में टिश्यू में प्रेजेंट होता है लिम्फ, ठीक है जी। टिश्यू फ्लूइड जो सेल्स का एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स होता है, सेल के बाहर जो मटेरियल है जहाँ से कंटिन्यूसली सेल एक्सचेंज करती है, उसको हम लिम्फ भी कहते हैं। इसके बारे में हम फर्दर बात करेंगे जब हम टॉपिक के बारे में डिटेल में बात करते हैं, बात करेंगे। तो firstly let's start about blood. तो सबसे पहले अगर हम बात करना शुरू करते हैं ब्लड के बारे में। So blood, blood is a special fluid. Blood is a commonly found transporting material or a circulatory medium which found commonly in the higher organisms, mainly in the human being. ठीक है जी। अब ब्लड के बारे में अगर बात करें तो blood is a special connective tissue. आप पढ़ चुके हो इसके बारे में, I hope nine tenth में भी हम लोग ब्लड के बारे में पढ़ते हैं, टेंथ में भी ब्लड के बारे में पढ़ते हैं, नाइन्थ में जब आप टिश्यूज़ पढ़ते हो, कनेक्टिव टिश्यू पढ़ते हो, टेंथ में भी जब आप लाइफ प्रोसेसेस पढ़ते हो तो वहाँ पे भी हम सर्कुलेटरी मीडियम, सर्कुलेटरी पाथवेज के बारे में बात करते हैं। एंड आफ्टर that eleventh में भी हम ब्लड के बारे में बात करें तो ब्लड रहेगा तो वही सेम ना, रेड कलर का फ्लूइड जिसके अंदर सबसे ज़्यादा आर बी सीज प्रेजेंट हैं। अब ऐसा तो नहीं है मैं उसको कहूँगी कि देखो पहले रेड कलर का होता था अभी येलो या ग्रीन कलर का हो जाएगा, ऐसा तो नहीं है। बेसिक चीज़ें सब सेम रहेंगी कि ब्लड फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, हाँ फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू ही रहेगा, लेकिन अब हम उसके और फैक्ट्स के बारे में भी जानेंगे। और अगर बात करें इसके कंपोनेंट एलिमेंट्स के बारे में तो ब्लड का जो मेन कंपोनेंट होता है, जो लिक्विड मटेरियल होता है, which is known as plasma, ठीक है जी। और इसके अंदर, अ, जो फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं, लाइक अगर हम सीधा सीधा बोले तो जो ब्लड कॉर्पसल्स होते हैं, ब्लड के जो सेल्स होते हैं, उनको हम बोलते हैं सिंपली जो लिक्विड पोर्शन हो गया वो क्या हो गया, प्लाज्मा, सॉलिड पोर्शन क्या हो जाएगा, ब्लड सेल्स, और blood cells also known as blood corpuscles, ठीक है जी। इतनी सी बात है। अगर बात करें प्लाज्मा के बारे में तो ब्लड का जो 55% है वो होता है कौन, प्लाज्मा। 45% क्या होता है, सेल्स।
ठीक है जी। तो ब्लड का जो मेन कंपोनेंट है, ब्लड मेनली लिक्विड फॉर्म में है, तो मेन कंपोनेंट भी क्या हो जाएगा, प्लाज्मा हो जाएगा। एंड ये प्लाज्मा 55% होता है और सेल्स 45% होता है। अगर हम बात करें कि भाई ब्लड क्या कर रहा है, बहुत सारे नरिशमेंट को कैरी करने में, सेल्स तक पहुंचाने में काम कर रहा है, वहाँ से वेस्ट मटेरियल भी लेके आने का काम कर रहा है, तो ये सब चीज़ें क्या ब्लड सेल्स कैरी करके लेके आ रही है? नो। जो डिजॉल्व होने वाली चीज़ें वो कहाँ पे डिजॉल्व होंगी? ब्लड के लिक्विड पार्ट में, which is known as plasma. तो सिंपली मैं दो पार्ट में डिवाइड कर सकती हूँ ब्लड को। One is known as liquid part, ठीक है जी, and second is solid part. जो लिक्विड पार्ट है उसको क्या कहते हैं? प्लाज्म कहते हैं, प्लाज्मा। प्लाज्मा कितना परसेंट है? टोटल ब्लड का 55% है प्लाज्मा। और जो सॉलिड है वो उनको हम क्या कहते हैं? ब्लड सेल्स और ब्लड कॉर्पसल्स। ये कितना है? 45% है। जो भी चीज़ें डिज़ोल्व होके ब्लड में जो कैरी होती हैं, जैसे अगर हम बात करें तो यहाँ पे एल्ब्यूमिन्स प्रेजेंट होंगे विच इज़ अ प्रोटीन, ठीक है जी, globulin which is also protein. तो ये सब किस में डिजॉल्व होके आएंगे? ब्लड के प्लाज्मा में। हम जितने भी बात करें कि जो ग्लूकोज है वो कहाँ पे प्रेजेंट होगा? ब्लड के प्लाज्मा में। प्रोटीन्स हैं वो कहाँ पे प्रेजेंट होंगे? ब्लड के प्लाज्मा में। इसके अलावा जितने भी आयन्स हैं, if we are talking about sodium ion, potassium ion, chloride ion, calcium ion, ये सब चीज़ें कहाँ पे प्रेजेंट होंगी? ब्लड के प्लाज्मा में। वेयर एज अगर हम ब्लड सेल्स के बारे में बात करें तो blood cells are further of three types. One is known as RBCs, which is red blood cells. Second is WBCs, white blood cells, and third is platelets. Platelets are the fibers like structure which helps in the clotting mechanism. Okay, RBCs के बारे में बात करें तो RBCs are red blood cells, ठीक है जी। WBCs white blood cells, ठीक है। अब RBCs को और क्या कहते हैं? RBCs are also known as erythrocytes. क्या कहते हैं? इरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं। WBCs को क्या कहते हैं? WBCs are also known as leukocytes.
Whereas platelets are also known as thrombocytes. अगर हम बात करते हैं ब्लड के फॉर्मेशन के बारे में, the process of formation of blood is known as haemopoiesis. Haemopoiesis और the branch of biology in which we studied about blood, blood के बारे में अगर हम स्टडी करते हैं तो उस ब्रांच को क्या बोलते हैं? हीमेटोलॉजी। क्या कहते हैं? हीमेटोलॉजी। ठीक है। और ये जो ब्लड सेल्स हैं इनका फॉर्मेशन कहाँ पे होता है? बोन मैरो में। मतलब ये जो, अ, इरिथ्रोपोइसिस, अ, ब्लड, तो ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन कहाँ पे होता है? बोन मैरो में। और इरिथ्रोसाइट्स के फॉर्मेशन को क्या कहते हैं? इरिथ्रोपोइसिस। तो मतलब यहाँ पे जो पोइसिस वर्ड यूज होता है that is for the formation. ठीक है, ये कॉमन टर्मिनोलॉजीज हैं, कॉमन वर्ड्स हैं जिसके बारे में हम इस चैप्टर में बात करने वाले हैं। ठीक है, अब अगर देखें तो ब्लड का जो कलर है वो रेड होता है क्योंकि उसके अंदर सबसे ज़्यादा कौन से सेल्स प्रेजेंट हैं? Red blood cells are the maximum, maximum number में कौन से सेल प्रेजेंट है? रेड ब्लड सेल्स प्रेजेंट है। और ये red blood cells red colour के क्यों होते हैं? Because in red blood cells के अंदर प्रेजेंट होता है हीमोग्लोबिन। ठीक है जी, हीमोग्लोबिन जिसके बारे में मैं अभी अभी आपको लास्ट चैप्टर में ही बताया है मैंने कि हीमोग्लोबिन दो चीज़ों से बना होगा, एक पार्ट होगा आयरन, सेकंड पार्ट होगा प्रोटीन। ठीक है, जो आयरन होगा वो कौन सी फॉर्म में होता है? फेरस फॉर्म में होता है, एफ ए टू पॉजिटिव। और जो ग्लोबिन है वो क्या है? प्रोटीन है। प्रोटीन है तो मतलब पॉलीपेप्टाइड चेन्स प्रेजेंट होंगी। पॉलीपेप्टाइड चेन्स ग्लोबिन में कौन सी होती है? फोर टाइप्स की होती हैं। ठीक है जी, तो अलग-अलग तरीके के हीमोग्लोबिन में, जैसे अगर मैं बात करूँ तो फीटल हीमोग्लोबिन, फीटस में जो हीमोग्लोबिन होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट, उसके अंदर चेन्स प्रेजेंट होती हैं। अडल्ट के हीमोग्लोबिन में डिफरेंट चेन्स प्रेजेंट होती हैं। इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे जब हम हीमोग्लोबिन के बारे में बात करेंगे। फाइन, तो ये एक ब्रीफ चीज़ें हैं, अ, छोटा सा एक रिव्यू है जो आप पहले पढ़ के आए हो। आप पढ़ के आए हो ब्लड के बारे में, ब्लड के फॉर्मेशन के बारे में, ब्लड सेल्स कहाँ पे फॉर्म्ड होते हैं, कौन से सेल का क्या काम होता है। जैसे अगर मैं बात करूँ तो आरबीसीज का क्या काम है, आरबीसीज के अंदर हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन किसके साथ कंबाइन होता है, ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होता है। तो मेनली जो आरबीसीज का रोल है वो क्या है, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन करना। ठीक है, डब्ल्यूबीसीज प्रोटेक्शन में रोल प्ले करते हैं। फर्दर जो डब्ल्यूबीसीज है वो टू टाइप्स के होते हैं, granulocytes and agranulocytes. Platelets clotting mechanism में रोल प्ले करते हैं। प्लाज्मा मटेरियल्स को, ये जितनी भी चीज़ें हैं रिक्वायर्ड सब्सटेंस है, वो सब डिज़ोल्व होगा किसमें? प्लाज्मा में। और मेनली जो ट्रांसपोर्टिंग चैम्बर की तरह एक्ट कर रहा है वो कौन एक्ट कर रहा है? ब्लड का प्लाज्मा या ब्लड का जो लिक्विड पार्ट है which is known as plasma. तो इन नेक्स्ट लेक्चर हम डिटेल में हर एक पार्ट के बारे में डिस्कस करना शुरू करेंगे, लिखना शुरू करेंगे, ठीक है। It's just a brief review, brief introduction about blood, because blood में कुछ चेंज नहीं हो सकता, वो वही रहेगा जो हम पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन उसमें हम और ज़्यादा नई चीज़ें पढ़ेंगे या नए फैक्ट्स के बारे में पढ़ेंगे जो शायद हम पहले हमने नहीं पढ़ा है या पहले हमने डिस्कस नहीं किया है। तो मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट लेक्चर में with the first topic of the body fluids and circulation.